Hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं Ayurveda पर, और आज हमारा टॉपिक रहेगा हल्दी यानी Turmeric. प्यारे दोस्तों, आपने इसके बारे में काफ़ी अक्सर सुना है और हमारे किचन का ये अमूल्य पार्ट है जिसे हम डेली बेसिस पर अपने खाने के पदार्थों में यूज़ करते हैं। हमारी सब्ज़ी में अक्सर माताएं बहनें हल्दी डालती हैं तो उनको केवल ये मालूम होता है कि ये केवल सब्ज़ी में रंग देने के लिए होती है या एक कलर इसमें आ जाता है, फ्रेगरेंस आ जाती है, लेकिन इससे भी कहीं ज़्यादा औषधीय गुण इसके अंदर होते हैं जिनसे हम अनजान होते हैं। Ayurveda इसके बारे में बहुत अच्छी व्याख्या करता है। Ayurveda हल्दी को बहुत अच्छा मानता है। ये नेचुरल स्टेरॉयड के रूप में भी बहुत अच्छा माना जाता है। जो आज जिम वाले बहन भाई आज स्टेरॉयड बाहर से लेते हैं उसके अंदर नेचुरल स्टेरॉयड पाया जाता है, तो इसके बारे में हम इस तरह से जान लेना चाहिए। वहीं इसके अन्य गुणों की बात करें तो यह सौंदर्य सौंदर्यवर्धक के रूप में भी बहुत अच्छा माना जाता है। प्यारे दोस्तों, हम सौंदर्य के साधनों पर बहुत अधिक पैसा खर्च करते हैं। हमारी माताएं बहनें काफ़ी खर्च करती हैं अपने सौंदर्य के प्रसाधनों पर, लेकिन आपको मैं बता देना चाहता हूं कि सौंदर्य जो है बाहर का विषय नहीं होता है, अंदर का विषय होता है। क्योंकि हमारे रक्त विकार जब ठीक हो जाते हैं, हमारा रक्त जब शोधन उसका हो जाता है और हम सुंदर हो जाते हैं। इसका गुण सौंदर्यवर्धक तो है ही, साथ में इसको दो तरीके से हम प्रयोग कर सकते हैं। एक तो आप हल्दी को ले लीजिए, हल्दी पाउडर ले लीजिए और उसको थोड़ा कढ़ाई में इसको फ्राई कर सकते हैं। 100-150 ग्राम आप उसको फ्राई कर लीजिए, बिना घी डाले हुए इसको आप फ्राई करेंगे, यानी आप केवल सूखी हल्दी इसमें डाल दें और उसको थोड़ी देर तक सिम आंच पर जो है फ्राई कर सकते हैं। जब इसका कलर थोड़ा हल्का लाल हो जाए तो आप इसको निकाल सकते हैं और एक डब्बे में डाल के रख सकते हैं। सुबह शाम जब आप दूध के साथ इसका प्रयोग करेंगे तो निश्चित ही आपके चेहरे की सौंदर्य सौंदर्यता बढ़ेगी और आप सुंदर हो जाएंगे। चेहरा भी तेजमय होगा और स्किन का कलर भी फाइन हो जाता है। वहीं इसको आप दूसरी तरीके से भी प्रयोग कर सकते हैं, इसका लेपन भी कर सकते हैं, यानी आप हल्दी को सरसों के तेल के साथ मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं। यानी 100-150 ग्राम हल्दी ले लीजिए और उसमें लगभग थोड़ा सा ऑयल भी आप इसमें सर, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। और उसका जब आप स्नान यानी नहाने से पहले जब आप उस पर बॉडी पे आप लेप लगाएंगे या अच्छे से मलेंगे शरीर पर, इसका मर्दन करेंगे, तो निश्चित ही आपके शरीर का कलर भी फाइन होता है और स्किन की जितनी भी समस्याएं होती हैं और कलर की जो बात करें तो कलर भी इससे फाइन होता है और चर्म विकार हमारे ठीक हो जाते हैं, साथ में सौंदर्य भी इससे बढ़ता है और हमारे शरीर पर तेजमय और कांतिमय हमारा चेहरा हो जाता है। पूरे शरीर पर एकदम अलग जो है उसका कलर हो जाता है, स्किन टोन भी इससे चेंज होती है और नेचुरल इस पर हमारी बॉडी पे रहती है।
वहीं इसके प्रयोग अगर बात करें तो ये घाव और चोट में भी बहुत अच्छा काम करता है। घाव और चोट को बहुत जल्दी रिकवर करने में इसका बहुत बड़ा योगदान है। जब भी हमें चोट लग जाती है तो हम हल्दी के बारे में आप जानते हैं कि हल्दी का दूध हम लेते हैं और डॉक्टर हमें हल्दी का प्रयोग करने के लिए भी बोलते हैं। तो औषधीय गुणों की अगर बात करें तो इसको जो है वात और कफ नाशक इसको माना गया है। Ayurveda इसको वात और कफ नाशक मानता है, यानी वात के 80 प्रकार के रोग होते हैं और कफ के 20 प्रकार के रोग होते हैं, उन सभी का शमन करने में इसका बहुत बड़ा योगदान होता है, तो इसको हम ठीक कर सकते हैं। वहीं ये कफ निस्सारक के रूप में भी बहुत अच्छा जाना जाता है। Ayurveda इसको कफ निस्सारक मानता है, यानी कफ की जितनी भी समस्याएं हों उनमें ये बहुत अच्छा काम करता है। तो जितने भी कफ की समस्याएं हों तो आप हल्दी का प्रयोग करें तो ये कफ को पिघलाकर बाहर कर देता है। वहीं पीलिया के रोगों में भी इसका बहुत बड़ा योगदान होता है। पीलिया के जितने भी रोग हों उसमें ये बहुत बड़ा काम करता है, तो पीलिया के रोग में भी ये काम करता है। अगर हम हल्दी के और रोगों में बात करें तो ये हमारे आ, और जो हमारी गांठें या रसोली हो जाती हैं उनमें भी इसका बहुत बड़ा योगदान होता है, उसमें भी हम हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं चोट और घाव होने पर तो हम इसका प्रयोग करते ही हैं। सौंदर्यवर्धन में इसका बहुत बड़ा योगदान है। वहीं हमारे जो भी माताएं बहनें प्रेग्नेंट जो होती हैं उनको इसका प्रयोग कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे जो है रक्त शोधन होता है और ये शोधक के रूप में काम करती है, तो ये जो होने वाले शिशु के लिए भी बहुत अच्छी होती है, तो इसमें हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। और शरीर में कहीं भी चोट लग जाए तो आप इसको लगा भी सकते हैं और खा भी सकते हैं। Ayurveda में बहुत कम ऐसी औषधियाँ होती हैं जिनको हम खा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं, दोनों तरीके से प्रयोग करते हैं। डबल तरीके से इसका जो बेनिफिट शरीर को मिलता है, तो ये काफ़ी लाभकारी साबित होती है। एक मैंने इसका आपको गुण बताया कि ये वात और कफ नाशक मानी गई है। हल्दी का जो गुण होता है वो गर्म होता है, तो इसको हम गर्मी अगर ज़्यादा हो शरीर में तो बहुत कम मात्रा में ले सकते हैं और बहुत संतुलित मात्रा में इसको प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से इसके बहुत बड़े गुण माने जाते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको हल्दी से, हल्दी के ऊपर दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे साथ जुड़े रहें और ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा। अगर आपको अच्छी लगी हो तो हम, हम आपसे मिलते रहेंगे। नमस्कार, जय हिंद।